Hello everyone, welcome to this channel. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं English NCERT book class 5th marigold से एक चैप्टर जिसका नाम है my elder brother, मेरा बड़ा भाई। तो चलिए पढ़ते हैं story को और जानते हैं क्या हम सीखते हैं इससे। This is a story by Premchand titled बड़े भाई साहब। ये जो कहानी है ये प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी हुई है एक्चुअली में, और इसका जो हिंदी टाइटल है वो है बड़े भाई साहब। Okay, the story shows that experience is as important as hard work. तो ये, ये जो कहानी है, इस कहानी को पढ़कर हमें ये पता चलेगा कि जो अनुभव होता है वो भी उतना ही इम्पोर्टेंट होता है जितना कि हार्ड वर्क। ओके, तो एक्चुअली में ये कहानी है दो भाइयों की, जिनमें एक जो बड़ा भाई था वो बहुत मेहनती था, अपनी जिम्मेदारी को समझता था, और एक जो छोटा भाई था वो अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझता था, हमेशा खेल में उसका ध्यान रहता था। तो कैसे वो उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास करा। Scene first, a hostel room. Two brothers aged 9 and 14 years sitting at a study table. यहाँ पर एक ये नाटक की तरह दिया हुआ है और पहले सीन में क्या होता है, एक हॉस्टल का रूम है, उसमें दो भाई बैठे हुए हैं, एक की उम्र है 9 साल और एक की उम्र है 14 साल की। ओके, वो स्टडी टेबल पर बैठे होते हैं, पढ़ते हैं। द elder brother भैया is reading a book and the younger one Munna is drawing pictures of birds and animals. अब जो बड़ा भाई था वो कर रहा था पढ़ाई, यानी कि बुक पढ़ रहा था, और जो छोटा भाई था मुन्ना जिसका नाम है वो पिक्चर्स ड्रॉ कर रहा था, किस चीज़ की, बर्ड्स की और एनिमल्स की। ओके, तो क्या बातचीत उनमें होती है देखते हैं। भैया, what are you doing Munna? तो जो बड़ा भाई होता है वो पूछता है अपने छोटे भाई मुन्ना से कि मुन्ना तुम क्या कर रहे हो? मुन्ना, I am drawing. तो मुन्ना जवाब देता है कि भैया मैं ड्राइंग कर रहा हूँ। भैया, when will you study, where were you in the morning? तो भैया कहते हैं कि अच्छा पढ़ाई कब करोगे और तुम सुबह से थे कहाँ पे, मुझे दिखाई नहीं दिया, पढ़ाई नहीं भी तुमने बिल्कुल भी की। इस तरह की बातें वो समझाता है। Okay, Munna turning pale, I was playing. तो जो मुन्ना है ना वो थोड़ा सा शांत सा हो जाता है, थोड़ा धीरे पड़ जाता है और कहता है कि मैं तो खेल रहा था, है ना। एंड भैया, how can you sit with a book for hours together. अब जो भैया थे ना वो दिन रात पढ़ते रहते थे, बहुत फोकस था उनका पढ़ाई के ऊपर। तो वो कहता है कि भैया आप दिन रात कैसे पढ़ाई में लगे रहते हो, कैसे बुक्स के साथ आप रहते हो, है ना। भैया, that's because I want my foundation in education to be very strong. तो भैया कहते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि मैं अपना जो पढ़ाई का एक, अ, स्ट्रॉन्ग अपने आप को बनाना चाहता हूँ पढ़ाई में, है ना। अपना जो एक कहते हैं फाउंडेशन जो है, एक आधार जो है अपना, वो मजबूत करना चाहता हूँ, है ना। If the base is stronger then the building will stand firmly, sorry. अगर जो एक हम कहें आधार कहें, नींव जिसे हम कहें, वो नींव मजबूत होगी तो जो बिल्डिंग बनेगी वो भी एक मजबूती के साथ टिकी रहेगी। यहाँ पर हम इसको स्टडी में इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर कोई बच्चा जो छोटा होता है, छोटे मन से ही उसको सारी चीज़ें अच्छे से सिखाई जाती है, पढ़ना लिखना, अल्फ़ाबेट, काउंटिंग एटसेट्रा, तो उसका जो बेस होता है वो बहुत मजबूत हो जाता है और आगे वो पढ़ाई में बहुत अच्छा हो जाता है, है ना। कई बार हम ये सोचते हैं कि अरे अभी तो छोटा है, अभी ये क्या बाद में सीख लेगा बड़े होके, लेकिन उससे क्या होता है, जो उसका बेस है वो कमज़ोर रह पाता है और आगे भी वो पढ़ाई में अच्छा नहीं कर पाता। तो ये ज़रूरी है बहुत ही कि उसका बेस जो है। Sometimes it takes me 2 years to do 1 year's work. और कहते हैं कि कई बार तो मुझे एक साल का काम करने में ही 2 साल लग जाते हैं, है ना। मुन्ना भैया, you are 5 years older than I am and 3 classes ahead of me. तो कहते हैं कि भैया आप मुझसे 5 साल बड़े हो और 3 क्लास मुझसे आगे हो, है ना। I wonder why you keeping keep writing the same word 20 times, one sentence more than 20 times and copy poems several times in beautiful letters. और कहते हैं कि आप इतने पढ़ाई में मुझसे आगे हो, इतने बड़े हो, उसके बाद भी मैं आश्चर्यचकित रह जाता हूँ कि आप बार बार रिपीट क्यों करते हो चीज़ों को। जैसे आपको भी कहा जाता है ना कई बार कि बेटा इसको 5 बार लिखो, इसको 10 बार लिखो या कुछ ऐसे, तो क्यों कहते हैं ऐसा? इसलिए कहते हैं तो जिससे कि आपको वो अच्छे से उस चीज़ की नॉलेज हो जाए, आपको याद अच्छे से हो जाए, अच्छे से आप उसको लिखना सीख जाओ। तो जो उसके भैया थे ना, वो कई बार लिखते थे चीज़ों को, किसी सेम वर्ड को 20 बार लिखते थे या सेंटेंसेस को 20 बार लिखते थे, पोएम्स को बार बार पढ़ते थे, लिखते थे अच्छी अच्छी राइटिंग में। तो उस चीज़ को वो कहता है कि आप ऐसे बार बार क्यों लिखते हो, क्यों हर बार पोएम को या वर्ड्स को, हर चीज़ को रिपीट करते हैं आप, है ना। भैया, you know studying English is no child's play. तो भैया कहते हैं कि तुम जानते नहीं हो कि जो इंग्लिश है वो कोई बच्चों का खेल नहीं है, उसको पढ़ना, उसको सीखना। One has to work very hard in order to learn the subject. और अगर किसी को ये इंग्लिश सीखनी है, ये सब्जेक्ट सीखना है, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। To speak और write English properly tremendous effort is required. Tremendous का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, भयंकर भी कह सकते हैं हम। यहाँ पे कई मीनिंग इसके हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसका मीनिंग लेंगे बहुत ज़्यादा, भारी मात्रा में पढ़ाई करनी पड़ती है, प्रयास करने पड़ते हैं, है ना, इंग्लिश को सीखने के लिए और बोलने के लिए, है ना। Moment you get a chance, you run to the field, play marbles and fly paper kites or sit idling away with friends for fun. लेकिन अब तुम्हें मौका मिल रहा है सीखने का, तो तुम क्या करते हो, तुम खेल में लग जाते हो, बाहर खेतों में भाग जाते हो या कंचों के साथ खेलने लगते हो या पतंगे उड़ाने लग जाते हो या फिर ऐसे ही अपना इधर उधर टाइम खराब करते हो, निकम्मेबाजी में, है ना। आइडलिंग का मतलब निकम्मापन जिसे हम कह सकते हैं। Can't you sit down and study, कि तुम पढ़ नहीं सकते बैठकर अच्छे से। यहाँ पर वो उसको थोड़ा सा डांटता है और अपनी जिम्मेदारी का एहसास कराने की कोशिश करता है। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है, आगे वो क्या समझाता है उसको।
मुन्ना, ओ भैया there is a big mela in the village today, should we go? अब जो छोटा भाई होता है मुन्ना, वो कहता है कि भैया बड़ा सा मेला लगा हुआ है गांव में आज तो, और आज मुझे पढ़ाई नहीं करनी, क्या हम जा सकते हैं मेले में? भैया, have you ever seen me going to a fair और going to watch a cricket और हॉकी मैच? तो भैया कहते हैं कि क्या तुमने मुझे कभी देखा है हॉकी के मैच, मैच खेलते हुए या फिर क्रिकेट खेलते हुए या किसी मेले में कहीं जाते हुए पढ़ाई को छोड़ के? I don't go near them, कि मैं उनके पास तो नहीं जाता बिल्कुल भी पढ़ाई को छोड़ के। Prefer to study a book, और मैं ये अपनी किताब को खोलकर पढ़ाई कर लूँ। ओके, हाँ, ज़्यादा प्रेफर करूँगा बजाय बाहर घूमने के, मेले में जाने के या किसी से बातचीत करने के, खेलने के। I don't mind repeating a class for more than 2 years, कि मैं बार बार जो ये क्लास है उसको मुझे रिपीट करना पड़ता है, कोई बात नहीं, इसका मुझे कोई माइंड नहीं है। माइंड करना मतलब मुझे बुरा नहीं लगता या कुछ ऐसा, मैं इस चीज़ को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता। But you might stay in the same class all your life, लेकिन तुम एक ही क्लास में रह जाओगे अगर पढ़ाई नहीं करोगे, ऐसे ही अपना समय ख़राब करोगे। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो सिखाने की कोशिश करता है अपने छोटे भाई को बड़ा भाई। Okay, do you expect to pass if you waste your time playing all the time? कहते हैं कि क्या तुम्हें ये लगता है कि अगर तुम ऐसे ही अपना टाइम ख़राब करोगे खेलने में, बाहर इधर उधर घूमने में, फ्रेंड्स के साथ टाइम ख़राब करने में, तो तुम पास हो जाओगे? You are simply wasting father's hard earned money, और ऐसा करके तुम माँ बाप के कमाए हुए मेहनत के इतने पैसों को ख़राब ही कर रहे हो, जो कि तुम्हें नहीं करना चाहिए। मुन्ना स्टार्ट्स क्राइंग और ऑन बीइंग स्कॉल्डेड एंड सोबिंग साउंड, वाह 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 करके यहाँ पर ये रोने को बोला गया है। तो मुन्ना जो है वो रोना शुरू कर देता है क्योंकि भैया ने उसको डांट दिया था। स्कॉल्डेड का मतलब होता है डांट देना और सोबिंग का मतलब ऐसे करके <laughs> रोना शुरू कर देता है। मुन्ना, भैया I feel like running away and going back home. तो मुन्ना कहता है कि भैया मेरा दिल कर रहा है कि मैं भाग जाऊं और घर में कभी वापस ना आऊं। भैया, now now stop crying, put on a nice smile, look I will make a time table for you to follow, get up at dawn. और कहता है कि भैया कि अब रोना बंद करो और चेहरे पर अच्छी सी स्माइल लेकर आओ, और मैं तुम्हारे लिए क्या करूँगा, एक टाइम टेबल बना दूंगा कि तुम्हें किस टाइम पर क्या करना है, क्या पढ़ना है, कब खेलना है, कब खाना पीना है, उस चीज़ का मैं टाइम टेबल बना दूंगा, तो तुम्हें उस चीज़ को फॉलो करना है और सुबह जल्दी उठ जाना है। डॉन का मतलब यहाँ पर सूरज निकलने से पहले, प्रभात में। ओके, तो यहाँ पर वो टाइम टेबल बनाता है, इसमें दिया हुआ है आपको। 6 A M wash your hands, कि 6 बजे आपको क्या करना है, अपने हाथ धोने हैं। Have your breakfast and sit down to study, अपने ब्रेकफास्ट को करना है और बैठ जाना है पढ़ाई करने के लिए। तो ये छः बजे का टाइम हो गया। उसके बाद सिक्स टू एट का टाइम क्या बनाया कि आपको इंग्लिश पढ़नी है। Eight to nine A M maths पढ़ना है, nine to nine thirty A M history पढ़नी है, and three thirty P M then off to school, है ना। स्कूल बंद हो जाएगा आपका, स्कूल से वापस आ जाओगे। Five to six P M grammar, आपको ग्रामर करनी है पाँच से छः बजे। Half an hour for strolling, आधा घंटा आपको स्ट्रॉलिंग करनी है। और स्ट्रॉलिंग से मतलब क्या होता है? स्ट्रॉलिंग से मतलब होता है इधर उधर चहलकदमी करना, घूमना। Okay, six thirty to seven P M English composition, then dinner. और उसके बाद सिक्स थर्टी से लेकर सेवन पी एम तक आपको अपना इंग्लिश कंपोजिशन यानी कि एसे या फिर पैराग्राफ या इस तरह की चीज़ें, एप्लीकेशन वगैरह, ये सब कंपोजिशन में आ जाती है, ये सब आपको करना है। And then you have to take dinner. और उसके बाद आपको अपना रात का खाना खाना है। Eight to nine P M translation, आठ से नौ बजे तक आपको ट्रांसलेशन करनी है। नौ से दस बजे तक आपको हिंदी पढ़ना है। एंड दस से ग्यारह बजे आपको अदर सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। And then you have to go to bed, उसके बाद आपको सो जाना है। तो इस तरह का टाइम टेबल जो है बड़े भैया छोटे भैया के लिए बना देते हैं। Okay Munna, but when is the time to play? अब मुन्ना जो है वो टाइम टेबल को देखकर बड़ा आश्चर्यचकित रह जाता है, डर जाता है बहुत, कहता है कि अच्छा मैं सारा दिन पढ़ाई करता रहूँगा तो खेलूँगा कब, खेलने का टाइम कब होगा? भैया play, what is the need? Munna, तो भैया कहते हैं कि खेलने की क्या ज़रूरत है तुम्हें? Munna, oh I love the green fields, the gentle breeze, I want to jump up like a football, I like the touch and go and hutu sounds of the kabaddi and the hurry and the flurry of, uh, uh, volleyball pulls me like a magnet. और उसके बाद कहता है कि नहीं, मुझे हरे हरे खेत बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे टच करना, जो खेल होता है ना एक टच करना, छू के भागने वाला, वो करना, वो वाला गेम पसंद है, मुझे कबड्डी खेलना पसंद जिसमें हू तू तू करते हैं वो वाला गेम पसंद है, है ना, हरी फ्लरी वाला गेम पसंद है, वॉलीबॉल है ना जिसमें मैग्नेट की तरह चुंबक की तरह एक दूसरे को खींच लिया जाता है, वैसा वाला गेम। तो सारे गेम्स की बात वो करता है कि मुझे ये सब सारी चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। And as soon as I am the on the field I forget everything. और जब मैं खेत में होता हूँ, खेल के मैदान में होता हूँ, तो मैं सब कुछ भूल जाता हूँ। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो मुन्ना भैया को कहता है। Scene two, the final exams are over and the results are out. अब सीन टू जो है उसमें क्या होता है, जो फाइनल एग्जाम्स हुए थे उनका रिजल्ट आ जाता है। अब रिजल्ट क्या रहता है और क्या बातचीत होती है, लेट्स रीड। भैया, alas I have failed once again. भैया कहते हैं कि बड़े दुख की बात है, अलास का मतलब दुख होना, कि मैं फिर से फेल हो गया। मुन्ना, ओह बट भैया I have passed and topped my class. लेकिन मुन्ना जो था ना वो बड़े अच्छे नंबरों से पास हो जाता है, फर्स्ट आता है। तो वो कहता है कि भैया लेकिन मैं तो पास हो गया और मैंने टॉप किया है क्लास में। Okay, now there is only two years difference between us. और अब हमारे बीच में सिर्फ दो साल का डिफरेंस रह गया, जहाँ कि पहले तीन साल का, पाँच साल का था।
भैया, but my dear brother don't be so proud. लेकिन भैया इसको समझाते हैं कि बेटा इस चीज़ पर ज़्यादा घमंड मत करो कि मैं फेल हो गया और तुम पास हो गए तो। You have passed only one class and you think that I am stupid and you are smart. कि तुम एक क्लास अगर पास हो गए और मैं फेल हो गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गए, बुद्धिमान हो गए और मैं मूर्ख हो गया, बिल्कुल ऐसा नहीं है। Once in a while in a gulli danda game you might get lucky and hit a goal, but that doesn't mean you have mastered the game. कि कई बार ऐसा होता है कि गुल्ली डंडा के गेम में भाग्य से तुम क्या करते हो, गोल कर देते हो या जीत जाते हो, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि तुम उस चीज़ में मास्टर हो गए, उस गेम के माहिर हो गए, बिल्कुल, है ना। You have to work hard to successful in life. और अगर तुम्हें सक्सेसफुल होना है तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अगर ज़िंदगी में किसी मुकाम को हासिल करना है। When you have to study a subject like algebra or geometry in higher classes, then you will understand the importance of hard work. और कहते हैं कि जब तुम बड़ी क्लास में हो जाओगे, तुम्हें अलजेब्रा, तुम्हें ज्योमेट्री करना पड़ेगा, तब तुम्हें समझ आएगा कि मेहनत की क्या महत्ता होती है, क्या इंपॉर्टेंस होती है, और बिना मेहनत के आप कोई भी चीज़ नहीं सीख पाओगे। अभी छोटी क्लास में है तो इसीलिए तुम पास हो गए हो, लेकिन बड़ी क्लास में जब हो गए तो आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी if you want to have good marks. Okay. In geometry, if one writes ACB instead of ABC, the answer is marked wrong. यहाँ पर वो समझाते हैं कि अगर ज्योमेट्री में तुमने ACB लिख दिया ABC की जगह तो तुम्हारा जो मार्क्स होंगे ना वो कट जाएंगे, वो गलत कहलाएगा। And the examiners will not spare you, और एग्जामिनर तुम्हें बख्शेंगे नहीं। स्पेयर का मतलब बख्शना, और तुम्हारे मार्क्स वहाँ पर ज़रूर वो काटेगा, उसको रॉन्ग कर देगा। They want you to learn word by word from the text books, और वो चाहते हैं कि तुम बिल्कुल बुक से शब्दों के साथ बिल्कुल शब्द सीखो, एक एक शब्द को सीखो, कहने का मतलब है ना। मुन्ना, ओ भाई साहब दिस इज स्केरी, तो वो डर जाता है बहुत और कहता है कि भैया ये तो बहुत डरावना है, आप मुझे क्यों डरा रहे हो हायर क्लासेस के बारे में बता के। And I don't think I want to go to the ninth class now, और कहता है कि मुझे नहीं लगता, मैं नहीं सोचता अभी नाइन्थ क्लास में जाने के बारे में, but I will still complete my day's homework so that I get no punishment in class. लेकिन कहता है कि मैंने अपना जो काम है, होमवर्क है वो पूरा कर लिया है और इसके लिए मुझे कोई पनिशमेंट नहीं मिलेगी क्लास में। भैया, just today we were asked to write a short essay on the topic of punctuality in 4 pages, and imagine, can something be written on 4 pages and still be short? It's all so mixed up. और कहते हैं कि सिर्फ आ-, आज जो है हमें एक टॉपिक पे जिस पर पंक्चुअलिटी जिसका नाम है, यानी कि समय की पाबंदी, हर चीज़ को समय से करना पंक्चुअलिटी का मतलब होता है, उस पर आपको 4 पेजेस का एस्से लिखने के लिए दिया गया है और आप अनुमान लगाओ कि 4 पेजेस का लिखने के बाद भी ये छोटा रह जाएगा। तो देखो इतनी पढ़ाई करनी पड़ती है, अगर चार पेज भी लिख दिए तो वो भी कम है पंक्चुअलिटी के ऊपर लिखने के लिए, आपको और ज़्यादा लिखना पड़ेगा इस पर। Munna thinking aloud, thank God it was time for school or else the scolding would have gone on and on. और जो मुन्ना है ना वो सोचता है कि हे भगवान, जो स्कूल है मुझे कब छुटकारा मिलेगा, इस डांट वगैरह से मुझे कब छुटकारा मिलेगा। इस तरह की चीज़ें वो करता है। अपने बड़े भाई की बातें सुनकर थोड़ा परेशान सा वो हो जाता है। Scene 3, the result were out once again and it so happened that Munna pass and भैया फेल अगेन। और फिर से जो रिजल्ट है वो आता है अगले साल का, और इस साल फिर से जो भैया है वो बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बावजूद फेल हो जाते हैं, लेकिन जो मुन्ना था वो खेल कूद करने के बावजूद, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ना समझने के बावजूद भी पास हो जाता है। ओके, तो भैया वाज रियली अपसेट, लेकिन भैया जो थे वो बहुत ज़्यादा उदास थे, बहुत दुखी थे। Munna was also sad seeing his brother so unhappy. Munna भी बहुत उदास था, दुखी था अपने भाई को ऐसे परेशान देखकर। ओके, भैया now, uh, uh, becomes gentler with Munna. Munna becomes naughtier because of this and studied even less than before. अब जो भैया थे वो दोबारा इतनी मेहनत करने के बाद भी फेल हो गए थे ना, तो मुन्ना को शायद ये चांस मिल गया था, उसको लगता था कि भैया जो है वो उसको नहीं डांटेंगे, है ना, तो इस चीज़ को लेकर वो थोड़ा और शरारती हो जाता है और पढ़ाई करना बहुत कम कर देता है। अब क्या बात होती है आगे, Munna talking aloud, ah I am lucky I can pass easily. कहता है कि मैं तो बहुत भाग्यशाली हूँ, किस्मत वाला हूँ, मैं तो पास हो जाता हूँ बड़ा आसानी से। I need not study so hard, मुझे बहुत ज़्यादा पढ़ाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, है ना। Now I can play games with my friends and fly kites, कि मैं अपने दोस्तों के साथ गेम खेल सकता हूँ, पतंगे उड़ा सकता हूँ। But I should still be careful that भैया does not see me flying kites. लेकिन मुझे इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि भैया मुझे देख ना ले पतंग उड़ाते हुए, बच्चों के साथ खेलते हुए, समय ख़राब करते हुए, नहीं तो फिर से मुझे डांटेंगे। Okay, One day a kite is flying slowly downwards. Munna starts running in order to grab it. Suddenly he comes face to face with भैया। एक दिन की बात है, जो मुन्ना था ना वो पतंग उड़ा रहा था और पतंग जो थी उड़ते उड़ते वो नीचे आ रही थी, है ना, और मुन्ना जो था वो उसको पीछे भाग रहा था पकड़ने के लिए। ओके, ग्रैब का मतलब उसको पकड़ने के लिए, कैच करने के लिए। सडनली जो भैया थे ना अचानक आ जाते हैं, उनके से फेस टू फेस हो जाते हैं, वो चेहरा मिल जाता है, आमने सामने हो जाते हैं। कहने का मतलब भैया catching hold of Munna's hand, और जो भैया थे ना वो हाथ पकड़ लेते हैं मुन्ना का, क्योंकि मुन्ना जो था वो छिप के खेल रहा था, उसको लग रहा था कि भैया नहीं देख रहे मुझे।
Are not you ashamed to playing kites all day long. तो भैया उसको डांटते हैं, कहते तुम्हें शर्म नहीं आती, सारा दिन पतंग उड़ाते रहते हो, ऐसे आवारागर्दी कहते करते रहते हो, खेलते रहते हो, टाइम खराब करते हो। Don't you realize that now you are in the 8th class and are not studying in a lower class? कि तुम्हें ये महसूस नहीं होता कि तुम अब 9th class में हो, सॉरी 8th class में हो गए हो और अब छोटी क्लास में नहीं रहे हो कि बिना पढ़ाई करे पास हो जाओगे इजीली। मेहनत तुम्हें करनी पड़ेगी उसके लिए और तुम इस तरीके से समय खराब कर रहे हो, है ना। If you think that I'm just one class ahead of you and I can't say anything, you are wrong. Wrong, sorry. कि अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं तुमसे सिर्फ एक ही क्लास आगे हूँ और तुम्हें डांटूंगा नहीं, तुम्हें कहूँगा नहीं, तुम्हें रोकूंगा नहीं, जिम्मेदारी का एहसास नहीं कराऊंगा, तो तुम गलत हो यहाँ पर। And sorry, I'm I'm 5 years older than you are and I will always be. कहते हैं कि मैं तुमसे 5 साल बड़ा हूँ और 5 साल बड़ा तुमसे रहूँगा, तो तुम्हें हर गलती पर मैं ज़रूर डांटूंगा, एहसास कराऊंगा तुम्हें कि तुम गलत कर रहे हो और एक सही राह पर लाने की कोशिश तुम्हें मैं हमेशा करूँगा क्योंकि तुमसे मैं बड़ा हूँ। Understanding doesn't come only from reading books. Look at Ma and Baba. Ma has never gone to school and Baba has only passed 5th class. तो कहते हैं कि जो अंडरस्टैंडिंग होती है, जो समझदारी होती है, वो सिर्फ किताबें पढ़ने से नहीं आती है। माँ को देखो, पापा को देखो, वो कभी स्कूल नहीं गए लेकिन फिर भी कितने समझदार हैं। सिर्फ जो बाबा है वो 5वीं क्लास है लेकिन पास है, और उनको देखो वो किस तरीके से पूरे परिवार को चलाते हैं, कैसे हम सबका भरण पोषण करते हैं, कितने समझदार हैं। तो ये सारी चीज़ें वो समझाता है मुन्ना को। मुन्ना, रियली भैया, इज़ दैट ट्रू? अब मुन्ना को ये पता नहीं था, वो सोचता था कि शायद माँ बाबा बहुत ज़्यादा पढ़े हुए हैं, तो उसको थोड़ा सा धक्का सा लगता है कि सिर्फ 5th पास है। भैया, yes there are a thousand things that they know more than you and me. और भैया कहते हैं कि हाँ, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी हज़ारों चीज़ें हैं, सैकड़ों चीज़ें हैं जो हम नहीं जानते इतना पढ़ने के बाद भी, लेकिन वो हमसे बहुत ज़्यादा जानते हैं। And even if we have studied the wisdom of the whole world, Ma and Baba will always have the right to explain to us and correct us. तो कहते हैं कि मैं बेशक बहुत पढ़ लिख जाऊं, संसार भर की बुद्धिमानी को हासिल कर लूं, उसके बावजूद भी माँ बाबा को मुझे हक है डांटने का, समझाने का, जहाँ मैं गलती पर हूँ उसको करेक्ट करने का। What would you do if I were to, what would you do if I were to fall sick today? और भैया कहते हैं कि मुन्ना क्या होगा अगर मैं बीमार पड़ जाऊं, क्योंकि तुम्हारी पढ़ाई लिखाई सब कुछ मैं ही कराता हूँ, अगर मैं बीमार पड़ जाऊं तो क्या होगा, क्योंकि तुम तो अपना टाइम ऐसे ही ख़राब करते हो सारा। मुन्ना कहता है आई डोंट नो भैया, I would tell Baba and he would rush to the hostel. और कहा कि मैं नहीं जानता भैया, जो बाबा है मैं उनसे कहूँगा और वो मुझे हॉस्टल में डाल देंगे। भैया, आहा, I had expected this answer. कहते हैं कि मुझे यही उम्मीद थी तुमसे, इसी जवाब की उम्मीद थी। Now Baba would not get upset, कि अब बाबा परेशान नहीं होंगे। He would first try to find out what was wrong and then he would call a doctor. तो पहले जो, अ, सॉरी, जो बाबा है वो पता लगाएंगे कि मुझे क्या हुआ है और उसके बाद वो डॉक्टर को बुलाएंगे। Baba would know exactly what to do, कि बाबा जो है उनको पता है कि क्या करना है। एक्चुअली वो ये पूछ रहा था कि अगर मैं बीमार पड़ जाता हूँ तो मुन्ना तो तुम क्या करोगे? तो मुन्ना यहाँ पर कहता है कि मैं पापा को कहूँगा और वो मुझे हॉस्टल भेज देंगे। तो वो यहाँ पर ये नहीं कहता कि भैया मैं आपको, अ, दवाई दिलवाऊँगा या बाबा को बताऊँगा, आपके लिए कोशिश करूँगा, है ना। तो यहाँ पर वो उसको बताता है कि अगर ये चीज़ मैं बाबा से कहूँगा तो उस टाइम पर बाबा क्या करेंगे, बाबा उसको डॉक्टर से सलाह करके उनके पास ले जाएंगे। They have more experience than us, और कहते हैं कि उनको हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस है, अनुभव है हर चीज़ का। Munna with tears in his eyes, और मुन्ना जो है जब उसको अपनी गलती का एहसास होता है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, बड़ी शर्मिंदगी उसको महसूस होती है और वो कहता है भैया I am sorry, what you say is true, कि भैया मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे माफ़ कर दो और जो भी आप समझा रहे हो, जो भी आप कहते हो बिल्कुल सच है। यहाँ पर मुन्ना को थोड़ा सा शायद ये हो गया था कि मैं तो पास हो जाता हूँ हर साल और भैया इतना पढ़ते हैं उसके बाद भी वो पास नहीं होते हैं, फेल हो जाते हैं, तो उसको थोड़ा सा यहाँ पर प्राउड होने लगा था। इस टाइम पर उसको ये अपनी गलती महसूस होती है, है ना। भैया हग्स मुन्ना लविंगली, और जब गलती का एहसास हो जाता है, वो शर्मिंदगी महसूस करता है मुन्ना, तो भैया जो है उसको हग कर लेते हैं प्यार से और भूल जाते हैं सारी स्कॉल्डेंस को, मतलब जो भी उसको, अ, धमकाया था या जो भी चीज़ें हुई थी उन सारी चीज़ों को वो भूल जाते हैं। भैया I also like to play and fly kites, भैया कहते हैं कि मुझे भी खेलना पसंद है, पतंगे उड़ाना पसंद है, but if I also play then how can I watch out for you, कि अगर मैं भी खेलूँगा, तुम्हारी तरह अपना समय ख़राब करूँगा, ध्यान नहीं तुम पर दूंगा, तो तुम कैसे आगे ग्रो कर पाओगे, कैसे तुम पर मैं निगरानी कर पाऊँगा, तुम तो बिल्कुल पढ़ाई में लेस हो जाओगे, ख़राब हो जाओगे। Okay, you are my responsibility, कि तुम मेरी जिम्मेदारी हो, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ और तुम्हारी टेक केयर करना मेरी जिम्मेदारी है। मुन्ना आई लव यू भैया, और मुन्ना जो है वो खुश हो जाता है और प्यार से दोनों हग कर लेते हैं। तो that was the story. I hope कि आपको ये समझ आई होगी, आप कुछ इससे सीखे भी होंगे। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then bye, take care, have a nice day, thank you for watching.